नमस्कार, न्यूस क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है, आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कारिक्रम, इतिहास के पड़ने मेरी नजर से. अभी कुछ दिन पहले और उत्तर प्रदेश और कुछ अन्य राजियों में, विधान सभा चुनाओ के ठीक कुछ महीने पहले, भारते जन्ता पार्टी के राजे सभा के सदस से, हरनात सिंग यादव ने एक बहुत ही कॉंट्रोवर्शल बात संसद में रखी. शुन्य काल के दौरान, हरनात सिंग ने कहा, सरकार को, Places of Worship Act, Special Provisions, को रिपील करने के कदम उठाने चाहिये. He said, the law just not violates the constitutional principles of equality and life, but also the principles of secularism. That is why it should be annulled. ये एक विडम बना थी कि भारती जनता पार्टी के एक सदस से ने secularism को सम्विधान की preamble और basic structure of constitution का एक अभिन अंग बताया. लेकिन फिर हम सभी जानते हैं, भारती जनता पार्टी के लिए secularism आपकी और हमारी समझ से बिलकुल अलग है. Harnath Singh referred to those sections in the Act that make it clear that the religious character of a place of worship shall continue to be the same as it was on the 15th of August 1947. यह कानून, September 1991 में P.V. Narsimha Rao सरकार द्वारा पास किया गया था. It said, no person shall convert any place of worship of a particular religion into one of a different faith or section. सिंग ने दावा किया, हरनात सिंग की बात कर रहा हूं, यह कानून foreign invaders, द्वारा, निर्मित, श्री कृष्ण जन्मभूमी और अन्ने पूजास थलों पर जबरन, कबजे को legitimize करता है. उन्होंने आगे कहा, Places of Worship Act श्री राम और श्री कृष्ण के बीच में discriminate करता है, जबकि दोनों विष्णू के अवतार हैं. विपक्षी नेताओं ने इस बात का विरोध किया. उन्होंने विषय को उठाने की अनुमुती देने के अध्धक्ष के फैसले पर भी सवाल उठाया. Despite protests from opposition ranks, several other members from the treasury benches were also allowed to express support for Harnath Singh Yadav's demand. ये पहली बार नहीं थी जबकि हरनाथ सिंग ने ये मांग की. November 2019 में Supreme Court के अयोध्या फैसले के बाद वे भगवान कृष्ण के वेश में संसत पहुँचे थे. Fancy dress पहन के. जब वो पहुँचे तो जर्नलिस्टों के साथ उनकी बात हुई. जर्नलिस्टों obviously माइक लेके चले गए क्योंकि विज्वल स्पेक्टिकल भी था. उन्होंने बात करते हुए कहा कि राम जन्म भूमी के बाद कृष्ण जन्म भूमी का नंबर आना चाहिए. उस समय लेकिन उन्होंने प्लेसस अफ वर्शिप अख्ट को रिपील करने की मांग नहीं की. But as the political narrative has evolved since then, since the formation of the Temple Trust in Ayodhya and various other progress made on constructing the Ram Temple, raising this demand has become the natural step of Hindutva forces. अयोध्या में बन रहे राम मंदिर 2024 लोकसभा के चुनाओ के कुछ महीने पहले, December 2023 में भक्तों के लिए खोला जाना निर्धारित है. निसंदे, ये मुद्दा भाजपा की उपलब्दियों की सूची में सबसे उपर होगा. काशी विशुनाथ मंदिर कॉरिडोर के उद्गाटन का पहले से ही बड़े पैमाने पर प्रचार किया जा रहा है. मुझे लगता है, Places of Worship Act के खिलाफ अभियान अभी उस समय तक और मोमेंटम पकड़ लेगा. ऐसा क्यों है? दरसल, वारण असी में ग्यानवापी मस्जित और मथुरा में शाही ईदगा सहित सभी तीर्थ स्थलों को ये कानून सुरक्षा प्रदान करता है. 15 अगस्ट 1947 को जिस थिती में वे थे, उसी कंडिशन में उनको रहने के लिए प्रोटेक्शन मिलती है. And under what circumstances was this law passed? Why is it essential for this law to remain in our statute books? Why is the fight to prevent it from being repealed so essential for maintaining India's secular character? मोटे तौर पर ये कानून को PV नर्सिमा राव सरकार ने अयोध्या मुद्दे को बाकी एतिहासिक धर्म स्थलों पर विवादों से इंसुलेट करने के लिए September 1991 में पास किया था. भारती राजनीती में ये वह दौर था जब राम जन्म भूमी आंदोलन अपने चरम पर थी. The Places of Worship Act, enacted in 1991, aimed to simultaneously assuage sentiments of Hindus while providing an assurance to Muslims. The law kept the door open for constructing the Ram Temple at a later point by keeping it outside the ambit of the law. On the other hand, it reassured Muslims that other Places of Worship, claimed by the Hindu fringe, would be safeguarded by the state. Babri Masjid Ram Janma Bhoomi Mudde को लंबे समय तक अन्रिजर्व रहने के कारण, Places of Worship Act के दाएरे के बाहर रखा गया था. This also left the door open for a negotiated settlement on the dispute. जब ये कानुन बनाया गया था, उस समय तक विश्व हिंदु परिशद का नारा, ये तो बस छाकी है, मतुरा काशी बाकी है, ये हर मौके पर गुंचती थी. साथ ही लगभग तीन हजार मस्जितों या फिर protected monuments की सूची बन गई थी, जिनको हटा कर, रेस्टोर करके हिंदु मठ बनाने थे. उन में से दो पूजास्थलों पर फिलाल केसे चल रहे हैं, लखनवस्थित, तीले वाली मस्जित और कुतुब मिनार पर. These cases are extremely odd and against legal logic because the Places of Worship Act prevents any court from entertaining suits concerning alleged conversions of character of the religious structure or places. उस वक्त के जो ग्रिह मंत्री थे, S.B. Chavaan ने लोकसभा में इस कानून का उदेशे समझाया था. We see this bill as a measure to provide and develop our glorious traditions of love, peace and harmony. These traditions are part of a cultural heritage of which every Indian is justifiably proud. Tolerance for all faiths has characterized our great civilization since time immemorial. These traditions of amity, harmony and mutual respect came under severe strain during the pre-independence period. After independence, we have set about healing the wounds of the past and endeavored to restore our traditions of communal amity. By and large, we have succeeded, although there have been some unfortunate setbacks. Rather than being discouraged by such setbacks, it is a duty and commitment to take lesson from them for the future. उस वक्त के BJP Firebrand Leader उमा भारती, जो आजकल बिलकुल आउट आउट अफेवर हैं, उन्होंने बिल पर पार्टी की opposition को संसद में लीड किया था. उन्होंने कहा था, By maintaining the status quo of 1947, you are following a policy of appeasement, तुष्टी करन. These disputes are wounds and marks of slavery on Bharat Mata. Till Gyanwapi Mosque continues in its present condition at Banaras, it will remind us of atrocities perpetrated by Aurangzeb. CPI MP Malini Bhattacharya was among those to back the bill. She stated, August 15th, 1947 is crucial because on that day we emerged as a modern, democratic and sovereign state. She added, The state has no official religion and gives equal rights to all different religious denominations. So, whatever may have happened before 1947, we all expect that from that day, there should be no such retrogression into the past. The Places of Worship Act passed, होने के बाद सरकार पर ये दाइत्व थौप दिया गया था कि वे 15 ओगस्ट 1947 को मौजूद जो भी पूजा स्थल जिस हालत में थे उसी में उनको प्रोटेक्ट किये जाएंगे Places of Worship Act के पारित होने के बाद संग परिवार ने कई वेक्तियों और संगटनों के माध्यम से अलग-अलग अदालतों में कानून को रद कराने की कोशिश की पर हर कोशिश उनकी नाकाम रही In its November 2019 judgment, the Supreme Court stated that the Places of Worship Act protects and secures the fundamental values of the Constitution. The five judges said that Parliament passed this law in 1991 for the following reason. The judgment said, Parliament determined that independence from colonial rule furnishes a constitutional basis for healing the injustices of the past by providing the confidence to every religious community that their places of worship will be preserved and their character will not be altered. The judges observed that secularism is one of the basic features of the Constitution and the 1991 law was a vital step towards progress and harmony. Places of Worship Act की इतनी प्रशंसा के बावजूद And despite the fact that he was one of the members of the five judge bench, Former Chief Justice S.A. Bobde and two any judges ने इस साल मार्च के महीने में इस कानून के खिलाफ एक याचिका या पेटिशन को एडमिट कर दिया. This has the potential to reopen the chapter of decades of Hindu-Muslim hostility. On the one hand, is this latest legal challenge to the law that protects secularism and religious institutions. वहीं दूसरे तरफ, Harnath Singh Yadav और BJP के नेताओं को अवसर दिया जा रहा है to attack the Places of Worship Act. They are in fact being allowed to create the right mood for another divisive campaign to be launched. मुझे विश्वास है, देर सबेर ये मांग संग परिवार, विशेशकर भारती जनता पार्टी, उनके अपने अजेंडा में आपचारिक तौर पर उसको एंट्री करा लेंगे. It will be said that the party had staged a walkout when the law was passed way back in 1991 and it was under no obligation to retain it. कहा जाएगा, अगर सरकार अपने खुद के पास किये गए क्रिशी बिल्स वापस ले सकती है, तो Places of Worship भी रिपील कर सकती है. इस latest development से स्पष्ट हो गया है कि भारती जनता पार्टी और मोदी सरकार अपनी गोल पोस्ट शिफ्ट करने के लिए फिर से तैयारी करने लगी है. 2019 के judgment के बाद ये कहा गया था कि वो judgment एक resolution की तरफ रास्ता खोलेगा, लेकिन जैसा अभी देखने को मिल रहा है, ऐसा शायद नहीं होगा. इन्ही बातों के साथ आज का कारिकरम मैं खतम करता हूँ, नमस्कार.